चीन के बहुत से क्षेत्र सूखे की समस्या से जूझ रहे हैं, जिसमें दक्षिणी चीन के Chongqing शहर के बहुत से हिस्से भीषण गर्मी और सूखे की चपेट से प्रभावित हैं। इस समस्या के समाधान के रूप में इस शहर में चीन ने cloud seeding का तकनीक प्रयोग किया है। चीन के राष्ट्रीय मौसम विज्ञान केंद्र ने अगले दस दिनों में अधिकांश हिस्सों में भारी बारिश की भविष्यवाणी भी की है। इनके अनुसार Chongqing और उसके आसपास क्षेत्रों के निवासियों को बाढ़ और भूस्खलन के जोखिम के लिए तैयार रहना चाहिए, क्योंकि सामान्य वर्षा से 40 से 100 फीसदी अधिक वर्षा होने की संभावना है। बात करते हैं क्या है cloud seeding. कृत्रिम रूप से वर्षा कराने की तकनीक को cloud seeding कहा जाता है। इसके लिए सिल्वर और पोटेशियम आयोडाइड के साथ ड्राई आइस को मिलाकर एक कंपोनेंट तैयार किया जाता है, जिसे किसी माध्यम से बादलों के इर्द गिर्द बिखेर दिया जाता है। इसका प्रयोग वर्षा कराने के अलावा समय से पहले वर्षा कराना, कोहरे की परत को हटाने आदि में भी किया जाता है।